हेलो विद्यार्थी मित्रों, नमस्ते। आज हम बात करेंगे Population Pyramids के बारे में। जनसंख्या पिरामिड क्या होता है और उसका महत्व हम कैसे population geography में कर सकते हैं। तो आप सबसे पहले हमको देखना होगा कि जनसंख्या का अध्ययन मानवीय संसाधन के रूप में भी हम करते हैं। मानवीय संसाधन में निहित शारीरिक एवं बौद्धिक क्षमता को का किसी प्रदेश के विकास पर प्रभाव होता है। किसी भी प्रदेश का विकास अन्य संसाधनों के साथ-साथ मानवीय संसाधनों का उपयोग हम किस प्रकार करते हैं पर निर्भर होता है या अवलंबित होता है। तो दोस्तों, आप चैनल पे यदि नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इससे पहले जो जनसंख्या से रिलेटेड वीडियो है वो ऊपर बेल आइकन में है, वहाँ जाकर आप उसको देख सकते हैं। तो आज हम देखेंगे कि जनसंख्या विश्लेषण की प्रक्रिया के अंतर्गत जनसंख्या का संरचना का अध्ययन करने के लिए हम जनसंख्या पिरामिड का उपयोग करते हैं। तो एक्चुअली में जनसंख्या पिरामिड एक प्रकार का ग्राफ होता है जिसके द्वारा हम आयु वर्ग के अनुसार और सेक्स रेशो के अनुसार जनसंख्या के संरचना को समझ सकते हैं। जब जनसंख्या के आयु, जिसे हम एज कहेंगे, तथा लिंग अनुपात, जिसे हम सेक्स रेशो कहेंगे, को ग्राफ पर दर्शाया जाता है, तब जनसंख्या पिरामिड बन जाता है। इस तरीके से जो आप देख रहे हैं ग्राफ पर, इस तरीके से ए बी सी ये जो ग्राफ दिख रहे हैं यही जनसंख्या पिरामिड है। अब इसके मुख्यतः तीन प्रकार होता है। तो तीन प्रकार कौन-कौन से होता है वो हम देखेंगे। तो सबसे पहले प्रकार हम देख पाएंगे यहाँ कि ये जो ग्राफ है, कैपिटल ए जो ग्राफ है, इसमें इसका आधार तल विस्तारने वाला होता है। ये आधार तल है जो विस्तारने वाला होता है और शीर्ष संकुचित होता है। ऊपरी हिस्सा जैसे जैसे हम ऊपर की ओर जाएंगे, शीर्ष की ओर जाएंगे, वो संकुचित होते जाएगा। तो जब आधार तल विस्तारने वाला हो और शीर्ष संकुचन वाला हो तो इसका अर्थ क्या होता है? तो इसका अर्थ ये होता है कि बढ़ते हुए आयु के अनुसार, बढ़ते हुए आयु के अनुसार मृत्यु दर भी बढ़ता है। यानी जैसे जैसे किसी देश में लोगों की आयु स्तर बढ़ते जाएगा वैसे वैसे मृत्यु दर में और भी अधिकता होते जाएगा। तो यह पिरामिड जन्म दर और साथ साथ मृत्यु दर दोनों की अधिकता है ये बताता है। मतलब इस तरीके से जब पिरामिड हो या ग्राफ हो तो इस समय में हम ये बता सकते हैं कि यहाँ पर मृत्यु दर भी अधिक होगा और जन्म दर भी अधिक होंगे। एंड नंबर सेकंड जो पिरामिड है वो है आधार का संकुचन होना और शीर्ष विस्तारने वाला होना। मतलब जैसे जैसे हम ऊपर की ओर जाएंगे क्या होगा कि ये विस्तार करेगा या बढ़ते जाएगा, और जैसे जैसे हम आधार तल की ओर जाएंगे ये जो ग्राफ है वो संकुचित होते जाएगा। तो इसका अर्थ ये होता है कि यहाँ पर वृद्धों की संख्या अधिक है जबकि युवाओं की संख्या कम है। मतलब यदि आधार तल संकुचित वाला और शीर्ष विस्तारने वाला है तो ऐसे समय में यहाँ पर बूढ़ों की संख्या या ओल्ड एजर्स की संख्या अधिक पाई जाएगी जबकि युवाओं की संख्या कम होगी। इससे यह निष्कर्ष निकलता है कि यहाँ पर जन्म दर और मृत्यु दर दोनों भी कम होगा। बर्थ रेट और डेथ रेट दोनों भी अत्यंत कम होगा। तो इसी को कहते हैं हम आधार का संकुचन और शीर्ष विस्तारने वाला ग्राफ। एंड जो सी है, नेक्स्ट टाइप है, वो है स्थिरावस्था या स्थिरावस्था वाला ग्राफ। तो इस ग्राफ में हम देख पा रहे हैं कि इसमें स्थिर अवस्था है, मतलब जैसे जैसे आयु वर्ग बढ़ते जा रहा है तो जनसंख्या स्थिर है या जनसंख्या में कोई बदलाव नहीं हो रहा है। तो यहाँ पर प्रत्येक आयु वर्ग का प्रतिशत या एज ग्रुप लगभग स्थिर या समान होता है। जन्म दर एवं मृत्यु दर अत्यंत कम पाई जाती है। मतलब इस अवस्था में या इस ग्राफ में जन्म दर और मृत्यु दर अत्यंत कम पाई जाती है, जिससे जनसंख्या वृद्धि नगण्य होता है। मतलब इस अवस्था में जनसंख्या वृद्धि नगण्य होता है। तो इस प्रकार से इस तरीके का जो ग्राफ का पोजीशन है वो यूरोप के कंट्री में बन सकता है, क्योंकि यूरोप के कंट्री में क्या है कि जनसंख्या का वृद्धि नगण्य है। जबकि अगर हम ये ये ग्राफ देखें तो इस ग्राफ में, ये ग्राफ में जहाँ पर आधार तल विस्तारने वाला है और ये ऊपर का तल क्या है, ऊपर तल शीर्ष तल संकुचन वाला है। तो इस तरीके का जो पोजीशन है वो जनरली जो देश अविकसित है या जिनका अभी अभी विकास हो रहा है, ऐसे देशों में इस तरीके का पिरामिड्स बन सकता है या ऐसे देशों के लिए जनसंख्या का पिरामिड हमको ज़्यादा देखने को मिलेगा, जिसमें बढ़ते हुए आयु अनु, अनुसार जन्म दर और मृत्यु दर भी बढ़ता है। और यहाँ पर लोगों के लिए में जो स्वास्थ्य सुविधाओं का अभाव होता है और इसलिए यहाँ पर जन्म दर अधिक होता है और साथ साथ मृत्यु दर भी अधिक होता है। अब ये बी पोजीशन में आप देख पाएंगे कि यहाँ पर जनसंख्या में बूढ़ों की संख्या अधिक और युवाओं की संख्या कम है। तो ये ऐसे कंट्री को बताता है जहाँ पर ऑलरेडी डेवलपमेंट अधिक हो चुका है और यहाँ पर जो डेवलपमेंट होने के कारण, मेडिकल फैसिलिटी होने के कारण अधिक आयु वाले एज में भी जनसंख्या ज़्यादा है कम आयु वाले एज के तुलना में। तो इस तरीके से हम ग्राफ वाइज या ग्राफ के आधार पे हम जब जनसंख्या के आयु संरचना का अध्ययन करें तो उसी को हम कह सकते हैं जनसंख्या पिरामिड या Population Pyramids. तो इस तरीके से हम Population Pyramids के आधार पे हम किसी देश के संरचना को या या हम कह सकते हैं उसके विशेषताओं को समझ सकते हैं। जैसे कि ये जो पिरामिड्स है, ये, ये पिरामिड्स यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि जैसे जैसे एज बढ़ रहा है, यहाँ पर जैसे जैसे एज बढ़ रहा है वैसे वैसे जनसंख्या जनसंख्या या पॉपुलेशन कम हो रही है। तो ये पोजीशन जनरली हम इंडिया के संदर्भ में देख सकते हैं कि ओल्ड एजर्स में जाएंगे तो यहाँ पर क्या होगा कि बूढ़ों की संख्या कम होते जाएगी और जैसे जैसे हम कम एज की ओर जाएंगे तो यहाँ पर जनसंख्या बढ़ते जाएगी। तो 15 से उनसाठ वर्ष के बीच, 15 से उनसाठ वर्ष के बीच में पॉपुलेशन यहाँ पर अधिक पाया जाता है और इसीलिए इस आधार को हम कह सकते हैं कि युवाओं का देश या युवाओं का देश।
क्योंकि यहाँ पर बूढ़ों की संख्या कम है। किसी देश में किस आयु वर्ग के लोगों की संख्या कितनी है, इस पर ही उस देश के आर्थिक विकास का भविष्य कैसा होगा वो निर्भर करता है। जिस देश में बाल व वृद्ध आयु वर्ग वाले लोगों का आधिक्य है, यह यह आधिक्य देश के आर्थिक विकास पर दबाव को बढ़ाएगा, जबकि जिन देशों में कार्यरत आयु वर्ग के लोगों का अधिकता है, उस देश में मनुष्य बल की विपुलता को दर्शाएगा या वो देश के लिए बेनिफिशियल होगा।